नमस्कार भाइयों और बहनों, जंगली मेडिसिन यूट्यूब चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। वनस्पतियों की जानकारी को आगे बढ़ाते हुए आज हम आपको हिंगोट का पेड़ बताने वाले हैं। इस हिंगोट के पेड़ के भी काफी सारे औषधीय फायदे और गुण होते हैं। और इस हिंगोट के पेड़ की एक खास बात है, मध्य प्रदेश में इंदौर जिले के पास गौतमपुर में हिंगोट युद्ध होता है और उस युद्ध में खेलने के लिए जो बम बनाया जाता है वह इसी हिंगोट के फल से बनाया जाता है। इसकी गुठली को साफ करके इसके अंदर बारूद भरा जाता है, जिसे हिंगोट बम कहते हैं। तो चलिए जानते हैं हिंगोट कैसा होता है, हिंगोट के औषधीय फायदे क्या हैं तथा इसके क्या-क्या नुकसान हो सकते हैं। संपूर्ण जानकारी के लिए वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा, क्योंकि जानकारी बहुत ही महत्वपूर्ण है। और हाँ, यदि आप दुनिया की सभी प्रकार की जड़ी बूटियों की पहचान और उनके औषधीय फायदे जानना चाहते हैं तो हमारे चैनल junglee medicine यूट्यूब चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और सभी प्रकार के नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं। इस वीडियो को लाइक कीजिए और देखते रहें। यह हिंगोट का वृक्ष है जो अधिकतर सड़कों के किनारे और जंगलों में देखा जाता है। वैसे यह वृक्ष सभी जगह देखा जा सकता है, लेकिन विशेषकर गुजरात, कठियावाड़ तथा मध्य प्रदेश में आप इसको आसानी से देख सकते हैं। हिंगोट का वृक्ष मध्यम आकार का होता है, लगभग 10 से 15-20 फीट तक का ये ऊंचा हो जाता है। बारिश के बाद इस पर फल लगने लगते हैं और गर्मियों में सूख जाते हैं। इसकी शाखाओं के सिरे पर लंबे बड़े और तीक्ष्ण कांटे लगते हैं तथा इन कांटों के ऊपर पत्ते और फूल लगते हैं। इसके पत्ते इस तरह के होते हैं जो दो-दो के जोड़े में होते हैं। इसके फूल पीलापन लिए हुए हरे रंग के होते हैं तथा इनमें खुशबू भी आती है। इसके फल नींबू के आकार के बड़े और कठोर होते हैं। इनके अंदर गुठली निकलती है और इस गुठली के अंदर बीज होता है तथा इस बीज में तेल निकलता है। इसके पके हुए फल तोड़ने पर अंदर से काले रंग का गूदा निकलता है जो बहुत ही बदबूदार होता है, लेकिन बहुत औषधीय गुण रखता है तथा इस गूदे का प्रयोग पुराने समय में बैलगाड़ियों के पहिए में लगाया जाता था, पेट्रोलियम ग्रीस की तरह। हिंगोट के छोटे पेड़ से ही फल लगना शुरू हो जाते हैं। अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग नाम से इस हिंगोट को जाना पहचाना जाता है। इसके कुछ नाम हैं जो आपकी जानकारी बढ़ाएंगे, जैसे कि संस्कृत में इसको इंगुदी, इंगुद, अंगार वृक्ष, विषकंटक, हिंदी में हिंगोट, गोंदी, हिंगल, बंगाली में हिंगोन, मराठी में हिंगड़, महाराष्ट्र में हिंगटवेट, गुजराती में हिंगोरिया, अरबी में हिलेलजे, तमिल में नज्जून दान तथा उर्दू में हिंगोट आदि नाम से जाना पहचाना जाता है। और इसका वानस्पतिक नाम है वेलेंटिस एजेटिका। आप कौन से क्षेत्र में रहते हैं और उसको क्या नाम से जानते हैं, कमेंट के माध्यम से आप जरूर बताइएगा।
आयुर्वेदिक मत अनुसार हिंगोट चरपरा, हल्का, कड़वा, गरम, झागदार, रसायन, कृमि, वात, शूल, श्वेतकुष्ठ, वर्ण, कफ, ग्रह पीड़ा और भूत बाधा को दूर करता है। इसके फूल मधुर, स्निग्ध, गरम, कड़वे तथा वात और कफ को नष्ट करने वाले होते हैं। आयुर्वेदिक ग्रंथ भाव प्रकाश निघंटु में हिंगोट को गरम, कड़वा, चरपरा, कुष्ठ, भूत बाधा, ग्रह बाधा, वाण, विष, कृमि, श्वेत कुष्ठ और शूल को दूर करने वाला माना गया है। चलिए अब जानते हैं इसके कुछ औषधीय प्रयोग जो अत्यंत लाभकारी है। ध्यानपूर्वक वीडियो को देखिएगा। हिंगोट के बीजों की गिरी को पानी के साथ घिसकर चेहरे पर लेप करने से चेहरे के कील मुहासे झाइयां दूर होती है तथा चेहरे की क्रांति बढ़ती है। यूनानी मत के अनुसार इसका फल विस्फोटक, श्वेत कुष्ठ और दूसरे चर्म रोगों में बहुत ही लाभकारी होता है। हिंगोट में कृमिनाशक, कफनाशक, कुष्ठनाशक गुण पाए जाते हैं। पुराने कफ के रोगों में इसके बीजों की गिरी बहुत ही लाभकारी है। पुराने कफ के रोगों को दूर करने के लिए बादाम की गिरी और हिंगोट की गिरी दोनों को पीसकर शक्कर मिलाकर पानी के साथ थोड़ी थोड़ी मात्रा में सेवन करनी चाहिए। इससे कफ पतला होकर जल्दी निकल जाता है। पेशाब और दस्त साफ होता है तथा थकावट दूर होती है। श्वास नली की सूजन भी इस दवा के प्रयोग से ठीक हो जाती है, लेकिन इसको अधिक मात्रा में प्रयोग नहीं करना चाहिए। इसके मगज की मात्रा को एक रत्ती से लेकर 10-15 रत्ती तक लिया जा सकता है। पेट में कीड़े हो जाने पर इसकी छाल का चूर्ण एक से दो ग्राम की मात्रा में पानी के साथ लेने से पेट के कीड़े नष्ट हो जाते हैं। सूखी खांसी दूर करने के लिए इसके बीजों की गिरी एक रत्ती से लेकर पंद्रह रत्ती तक शहद में मिलाकर लेनी चाहिए, जिससे सूखी खांसी पूरी तरह ठीक हो जाती है। इसकी फल की मगज को गुड़ के साथ सेवन करने से पेट दर्द ठीक हो जाता है। इसके पके हुए फल के गूदे के साथ गुड़ मिलाकर सेवन करने से पेट के कीड़े, पेट का दर्द, कब्ज आदि की समस्या दूर होती है। आंखों में जब मोतियाबिंद आ जाता है तो उसको दूर करने के लिए भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं और बहुत ही अच्छे लाभ मिलते हैं। हिंगोट की मगज एक ग्राम और दो ग्राम भांग, इन दोनों को अच्छे से घोंटकर आंखों में अंजन करने से मोतियाबिंद धीरे धीरे ठीक हो जाता है और आंखों की ज्योति बढ़ती है। चर्म रोगों को दूर करने के लिए एक बहुत ही सरल प्रयोग है तथा यह खून को भी साफ करता है। हिंगोट के वृक्ष की छाल का चूर्ण बना लें और एक ग्राम से लेकर पाँच छह ग्राम की मात्रा तक या फिर अपने बला बला अनुसार रोज सुबह शाम पानी के साथ लेने से सभी प्रकार के चर्म रोग ठीक होते हैं। यह कुष्ठ में भी लाभ करता है। यह प्रयोग करते समय आपको अधिक तले हुए पदार्थ, खटाई, नमक तथा वात बढ़ाने वाले पदार्थों का सेवन नहीं करना चाहिए।
हिंगोट की गिरी का तेल भी निकाला जाता है और इस तेल के काफ़ी सारे गुण होते हैं। यह शीतल और मीठा होता है। यह क्रांति, बल, धातु, केश, कफ और आंखों की ज्योति को बढ़ाता है, पित्त को शांत करता है। इस तेल को चर्म रोगों पर लगाने से काफ़ी अच्छे लाभ मिलते हैं। हिंगोट के तेल को चेहरे पर लगाने से चेहरे के कील मुहासे दूर होते हैं तथा ये बालों में भी लगाया जा सकता है, जो बालों का झड़ना और गंजापन रोकता है। तो देखा आपने इस हिंगोट के कितने सारे औषधीय गुण और फायदे हैं, लेकिन कुछ सावधानी आपको फिर भी रखनी चाहिए। इसको अधिक मात्रा में प्रयोग नहीं करना चाहिए, सिर्फ थोड़ी थोड़ी मात्रा में ही इसका प्रयोग करें। यदि आप भी इस हिंगोट के बारे में कोई जानकारी रखते हैं तो कमेंट के माध्यम से आप हमें जरूर बताएं। हो सकता है आपकी दी हुई जानकारी किसी के काम आ जाए। आशा करते हैं कि आज की जानकारी आपके लिए लाभकारी रही होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं आपको एक नई जानकारी के साथ एक नई वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी भाइयों बहनों को नमस्कार।